Back to our channel. जैसा कि मैंने रिसेंट वीडियो में आपको बताया था कि बैक टू बैक दो वीडियोस और मैं लेके आने वाला हूं हरियाणा डीसी रेट भर्ती के बारे में। तो आज Haryana DC Rate Vacancy का एक नया वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं, जिसके अंदर हरियाणा के अंदर जो डीसी रेट वैकेंसीज निकली हुई हैं उसके बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करूंगा कि कौन कौन सी पोस्ट हैं, कहां पर ये वैकेंसीज निकली हुई हैं, कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है। तो अगर आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये जो Haryana DC Rate Vacancy आई है या डीसी रेट भर्ती आई है, इसमें कोई भी एग्ज़ाम नहीं होने वाला, कोई भी फीस आपको पे नहीं करनी और सैलरी आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये तक की सैलरी इसमें मिलने वाली है। ठीक है, इसमें दो तीन तरह के पद निकले हुए हैं, दो तीन तरह की वैकेंसीज निकली हुई हैं। हर एक वैकेंसी के लिए अलग अलग सैलरी वहाँ पे निर्धारित है। तो मैक्सिमम सैलरी इसमें सत्रह हज़ार पाँच सौ आपको मिलने वाले हैं। तो आइए देख लेते हैं कि कौन कौन सी वैकेंसीज हैं और कहाँ पे ये निकली हुई हैं। ये देखिए, ये जो वैकेंसीज हैं मैं आपको बता देता हूँ कि जिला प्रोग्राम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग सोनीपत के अंदर ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। ठीक है, तो कौन कौन सी वैकेंसीज हैं आप देख सकते हैं कि हेल्पर की पोस्ट है यहाँ पे, ओनली फॉर मेल कैंडिडेट के लिए है। एक पोस्ट यहाँ पे निकली हुई है, मैट्रिक पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। उम्र होनी चाहिए इक्कीस से बयालीस साल और सैलरी आपको मिलेगी छः हज़ार रुपये इसमें दी जाएगी। ठीक है, इसके बाद जो दूसरी पोस्ट है पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसीज हैं, एक वैकेंसी है यहाँ पे, या फार्मासिस्ट के नाम से भी हम इस को बोल सकते हैं। नौ हज़ार रुपये आपकी सैलरी इसमें रहने वाली है। प्लस टू अगर आपने की हुई है विद साइंस सब्जेक्ट जिसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री हो, या फिर फार्मासिस्ट कोर्स डिप्लोमा आपने किया हुआ है किसी भी मेडिकल कॉलेज रोहतक से या किसी भी अदर रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से जो कि गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा से रिकॉग्नाइज्ड हो, तो वहाँ से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए as a pharmacist with Haryana pharmacy council. ठीक है, I T I S thirty one और थर्टी वन सी और thirty one A of pharmacy act के अकॉर्डिंग। हिंदी और संस्कृत का ज्ञान होना चाहिए मैट्रिक तक, इक्कीस से बयालीस साल तक के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो वैकेंसी है काउंसलर की वैकेंसी है, यहाँ पे एक पोस्ट है, सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी इसमें मिलने वाली है। मास्टर डिग्री अगर आपने की हुई है साइकोलॉजी के अंदर, सोशल वर्क के अंदर, चाइल्ड डेवलपमेंट के अंदर विद मिनिमम 55% मार्क्स, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हिंदी और संस्कृत का ज्ञान होना चाहिए मैट्रिक तक और वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर की। इक्कीस सॉरी पच्चीस से पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि आवेदन पत्रों के साथ सभी दस्तावेजों की स्वयं सत्यापित प्रति संलग्न करते हुए दिनांक सात दिसंबर 2020 को साढ़े पाँच बजे तक इस दिए गए एड्रेस पर आपको भिजवाना है। यानी कि एक होगा एप्लीकेशन फॉर्म, उसके साथ जो जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपके क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है, मार्कशीट जो भी है, एक्सपीरियंस से रिलेटेड मार्कशीट जो भी सर्टिफिकेट है, तो उसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ आपको अटैच करनी है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ, और उसको सात दिसंबर शाम पाँच बजे तक इस दिए गए एड्रेस पे भेजना है, जो कि है अधीक्षक विशेष गृह बोस्टल जेल आईटीआई चौक सोनीपत। ठीक है, अब बात आती है कि आवेदन पत्र एप्लीकेशन फॉर्म आप कहाँ से आपको मिलेगा। अगर आप आवेदन पत्र के बारे में जानना चाहते हैं कि किस तरह का एप्लीकेशन फॉर्म आपको चाहिए, तो वो हमने एक टेलीग्राम चैनल शुरू किया है Shiksha Jobs and Schemes के नाम से, वहाँ पे उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को Shiksha Jobs and Schemes के नाम से। इसका जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, तो ये जो वैकेंसीज हैं अनुबंध आधार पर हैं, यानी कि डीसी रेट पर है, और कब तक चलेंगी ये यहाँ पर कोई अवधि यहाँ पे नहीं दी हुई है कि छः महीने के लिए है कि साल के लिए है। वो यहाँ पे पूर्णकालीन और अल्पकालीन आधार पर की जाएंगी, यानी कि रेगुलर परमानेंट काफ़ी टाइम तक भी चल सकती हैं या फिर कुछ समय तक ही चल सकती हैं जब तक रेगुलर भर्तियाँ वहाँ पे नहीं हो जाती। तो आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी जो Haryana DC Rate Vacancy के बारे में थी। अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इससे अतिरिक्त और सिलेक्शन प्रोसीजर की हम बात कर लेते हैं कि इसमें आपका सिर्फ जो है इंटरव्यू होगा, कोई भी एग्ज़ाम आपका नहीं होने वाला इसमें। और जैसे जैसे आप एप्लीकेशन फॉर्म आपके जाएंगे वहाँ पे तो कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा based on their qualifications and experience, ठीक है। एंड उसके बाद उनको जो है इंटरव्यू के लिए कॉल कर लिया जाएगा और उसकी जो डेट्स होंगी उस जब भी नोटिफिकेशन आएगा उसका तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा वीडियो के माध्यम से, तो उसके लिए भी आप जो है अलर्ट रहिए। और क्योंकि तो आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। एक नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।